तमाम दोस्तों को टीम पेगामेसेंद की तरफ से असलो मुलेकुम दोस्तों आज से हम करंट अफेर्स का भी एक वीडियो सीरीज शुरू कर रहे हैं तो आज हम जनवरी 2022 के जितने भी करंट अफेर्स हैं नेशनली और इंटरनेशनली जो भी वाक्यात रूनमा हुए हुए हम उन पर डिसकस करेंगे और कोशिश करेंगे कि आएंदा से 2022 के करंट अफेर्स की भी एक सीरीज बनाएं और नेक्सली हर मन्त की भी एक सीरीज वाईस हम वीडियो बनाते जाएं कि हमारा करंट अफेर्स भी कवर हो सके और जॉब्स के हवाले से हम उसकी प्रेपरेशन कर सकें तो चले हम स्टार्ट करते हैं यह हमारा पहला वीडियो है तो इसका जो राइट अंसर है वो है फ्री ट्रेड एग्रिमेंट इसका परपस है और how many member countries are there in regional comprehensive economic partnership तो इसके जो member मुमालिक हैं वो 15 है नेक्स्ट क्वेस्टन है जो हैंडली पासपोर्ट इंडेक्स 2022 है उसमें से वर्स पासपोर्ट जो है अफगानिस्तान का है और नेक्स्ट क्वेस्टन है तालबान government ने कितने अफगानी billion का budget approve किया है जो पहला budget था उनका उसका right answer है 53.9 billion तो नेक्स्ट क्वेस्टन है हैंडली पासपोर्ट इंडेक्स के मताबिक 2022 में सबसे टॉप रैंकिंग में पासपोर्ट किसका था तो उसका right answer है जैपान एंड सिंगापूर और नेक्स्ट क्वेस्टन है वो बिकम्स फिस्ट अफ्रिकन अमेरिकन विमन तो अपिर आन युएस कोईन इसका right answer है पोईट माया एंजलो नेक्स्ट क्वेस्टन है वें तालबान गौर्नमेंट अप्रूब इस फिस्ट बजजट सिंस दे इस्लामिस रिटर्न तो पावर इन अगस्ट तो अगस्ट में एकदार में आने के बाद तालबान ने अपना फिस्ट बजट कप पिश किया है इसका right answer है बाराज जनवरी दो हजार बाइस नेक्स्ट क्वेस्टन है दसी ड्रेगन 22 तो फिस्ट मुल्टी लेटरल एंटी सब मेरेन एकसाईज अगनाईज बाइ विच कंट्री तो इसका right answer है अमेरिका इसके बाद है विच कंट्री रिसेंटली फिर्ड हाइपर सॉनिक मिजाइल आफ्टर इस फिस्ट टेस्ट इन सेप्टमबर 2021 यह सब पहला हाइपर सॉनिक मिजाइल किस मुल्क ने फियर किया है रिसेंटली तो उसका right answer है नौर्थ कोरिया नेक्स्ट कोस्टन है हमारा डैनिल ओल्टिगा सोन इस विच कंट्री फिस्ट प्रेजिट फॉर्थ कंट्री तर्म तो इसका right answer है हमारा निकारा गुआ नेक्स्ट कोस्टन हमारा है पेरी ओलिवर गोरिंचाज इस दे नू चीफ एकोनोमिस्ट आफ विच इंस्टिशन पेरी ओलिवर गोरिंचाज किस इंस्टिशन का नया चीफ है तो इसका right answer है IMF International Monetary Fund और नेक्स्ट कोस्टन है दे न्यू कोविट स्ट्रेंड नेम डेल्टा क्रॉन वास इडेंटिफाइड ओरीजिनली इन विच कंट्री इसका right answer है कब्रस ये कब्रस में इडेंटिफाइड हुई थी डेल्टा क्रॉन नेक्स्ट कोस्टन है विच एक्स यूरोपियन पर्लेमेंट प्रेजिडेंट डाइड इन जन्वरी 11 टॉन्टी जिरो टॉन्टी तू इसका right answer है डेविड सासूली और नेक्स्ट कोस्टन है और जन्वरी 11 टॉन्टी टॉन्टी जिरो एड मिलियन डॉलर इडिशनल एड फार अफगानिस्तान तो इसका right answer है यूनाइटेज स्टेट्स ने 308 मिलियन यूस डॉलर की अडिशनल एड अफगानिस्तान को अप्रूव की है नेक्स्ट कोस्टन है इसका right answer है राफेल नदाल है और नेक्स्ट कोस्टन है विच कंट्री वन दियर फर्स्ट एटी पी कप फाइनल अन जन्वरी 9, 2022 तो इसका right answer जो है वो है कैनेडा नेक्स्ट कोस्टन है इसका right answer है वो है इंडोनेशिया वो है इसका right answer है वो है इंडोनेशिया ends in July 2022 तो इसका right answer जो है वो है हिथाम अलगैस नेक्स्ट कोस्टन है हमारे पास the first ever pig to human hair transplant performed by a team led by a cardiologist surgeon named first pig to human hair transplantation है जो हुई है उसका जो काडियो सर्जन था head वो था बाटले next question is which country is facing unrest due to the sudden spike in fuel prices in January 2022 इसका right answer है काजाकिस्तान काजाकिस्तान में आजकल crisis चल रहा है सियासी बोहरान चल रहा है Egyptian phalistine activate arrived in France on January 8, 2022 after release of from Egypt named जो right answer है वो है रामे शात यह Egyptian phalistine activist था जो के detain था Egypt में जिसको उन्होंने release किया है और वो 8 January 2022 को France पहुंचा है G7 22 summit will be held in which country इसका right answer है Germany next question है which country has ordered the closure of a mask in the north of the country for six months because of anti-semitic remarks इसका right answer है France next question Japan recently signed reciprocal access agreement RAA with which country तो यह जापन और अस्ट्रेलिया के दर्मियान एक एग्रिमेंट agreement sign हुआ है तो इसका right answer हमारे पास होगा Australia which country has officially banned conversion therapy which claims to change a person's sexual orientation or gender identity तो इसका right answer है Canada next question है which country launched the SEMROG satellite carrier rocket with research devices इसका right answer है Iran next question which is the current SCO secretary journal Shanghai cooperation organization का जो current secretary journal है वो है Zhang Ming next question है the first-ever pig to human hair transplant was performed in the USA on January 7th 2022 who was the recipient of the pig's hurt यह जो पहली pig to human transplantation हुए उसमें जो recipient था pig hurt का वो था David Bennett senior next question which South American country is drafting a new constitution यह है चिली चिली में अभी नई आईनी इसलाहत पे जो है काम हो रहा है रिसेंटली विच कंट्री ग्रांट्री ग्रांट्स फलाह मुबारिक अल-हजराफ next question first case of florina detected in which country its right answer is Israel next question is Nadir Beg Abdus Taroff the youngest ever world rapid chess champion is from which country तो इसका right answer है उस्पकिस्तान next question the new covid variant named IHU B16402 has been discovered in which country its right answer is France next question is the area of the Khornaak food is disputed by India and China and is under the control of which country तो इसका right answer है China what is the name of annual meteor shower which is active during January तो इसका right answer है Quadrantist next question is which global association or body recently released a statement with a view of avoiding nuclear war इसका right answer है United Nations Security Council next which company becomes the first to hit 3 trillion US dollars market value on January 3 2022 the right answer is Apple next question is which is the world braille day observed every year its right answer is January 4 next question J-10 is a DASH generation multi-role fighter jets its right answer is 4.5 generation next J-10 Chinese multi-role fighter jets have been made by which company company तो इसका right answer है Chengdu Aircraft Corporation China next question is according to the Wall Street Journal the US spent DASH dollars on the wars in last 20 years the right answer is 14 trillion US dollars नेक्स्ट क्वेश्टेन इस अब्दाला हम्दोग वो अनौंस्ट इस रेजिगनेशन रिसेंट्ली वाज अप्राम मिनिस्टर आफ विच कांट्री इस राइंसर इस सुडान यह सुडान का जो था प्राम मिनिस्टर था जिसने अभी रेजिगनेशन अनौंस किये नेक्स्ट इस टेक्विला फिश विच विच वाज डेक्लियर एक्सिंट इस बें री इंट्रूस्ट तो विच कांट्री के राइंसर इस मेक्स kanें नेक्स के राइंसर commenodenा काल विच विच कांट्टी वैक्सी ऑफ जय सनवारी वो था त nênूंसर कर फिच कांट्यू ल। विचकत्न इस ब्लाइंसिवा 혁 प्राम Dollar next according to the international press institute a total of days journalists were killed in the year 2021 the right answer is 45 next which country won the under 19 asia cup 2021 india won the asia cup 2021 under 19. the rcep trade pick took effect on the right answer is 1st january 2022 name of the lady who become the first transgender doctor of pakistan the right answer is sarah gill she became the first transgender doctor of pakistan who is going to buy video game company activision blizzard in 68.7 billion dollars the right answer is microsoft next question south africa launches first made in africa satellite on the right answer is 13 january 2022 next question is pakistan first ever digital city launched in which city haripur so haripur will be the right answer next question is daniel ortiga shown in as president of nicaragua for right answer is fifth term next question when pm imran khan launch is pakistan's first ever national security policy the right answer is 13 january 2022 next question first environmental laboratory in balochistan will be set up in right answer is lasbella university of agriculture water and marine sciences next next which pakistani bank wins global award for the islamic banking its right answer is state bank of pakistan next question is ATP cup tennis was won by right answer is canada next question is which airport ranks which airport ranks first in the global list for on time performance of the year 2021 the right answer is miami airport united states of america next question where first time a pig herd has been implemented in a human its right answer is USA next question is daesh is appoints kuwait's al-hitam al-gais as a new secretary general so its right answer is organization of the petroleum exporting countries OPEC who nominated as the first female judge of the pakistani supreme court its right answer is justice aisha malik opec the the oldest u.s. vatarian of w w to Lawrence N. Brooks जाज आ अ अ अ अ अ चिर से अच्स एज आ अ अ टीम पाथ प्रेस्ट और इंच अ उप्प इस्टारो और इसे विश्ट ए अ वान्याग आ अ फट्य आ चिर और्ट अ इसे फिर यज इंच ब्होंध रिज्वान अ अ किस रहता है। The right answer is 6th January 2022. Next question, which country will take the European Union presidency after the France? The right answer is Czech Republic. Next question is, first Islamabad-Istanbul train reaches Turkey on? The right answer is 3rd January 2022. The next question, five revisions, historic 138-year-old parliament of? The right answer is South Africa. Next question, world's longest metro line opened in? The right answer is China. Next question, Daesh opens embassy in Nicaragua after nation breaks ties with Taiwan. So, this right answer is China. Next question is, world's longest Shanghai metro network inaugurated on 31st December 2021. What is the length of it? So, its length is 831 km. So, right answer will be at 31 km. Next question, which country launched five-year-old plan to become a hub of world robotic innovation? So, this is China, which has five-year-old plan launched, so the right answer is China. E.O. Wilson died on 26th December 2021. He was the pioneer in the field of sociology. Next question, Pakistan buys how many China made J-10C fighter jets? The right answer is 25. Thanks for watching this video. Stay tuned with us for more educational and jobs updates. And, we will try to revise our video-doinities, which will be increase in current affairs. And which is our YK series in the front of it. We will also update our time and update your topic. So, we will be connected to our folks. And, we will give feedback for our students. Thank you. Allah exercises. जोड़ो जोड़ोई।